क्या आपको पता है दोस्तों, इंडिया में एक बहुत पुरानी secret organization बनाई गई थी जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, जिसका नाम है the nine unknown man, जो कि the great Maurya Ashoka द्वारा बनाई गई थी in 270 BC. The Nine Unknown Man was a secret club that exerted a significant influence in making social, political, economic and scientific progress. Ashoka ने अपने नौ सैनिकों को ऑर्डर दिया था एक रहस्य बनाए रखने के लिए, और ऐसा माना जाता है कि the nine unknown man society अभी भी जो कि अपने secret को अपनी आने वाली पीढ़ी को पास करते रहते हैं। वेल, Kalinga war के बाद Ashoka पूरी तरह से हिल गए थे और उन्होंने डिसाइड किया to participate in Buddhism and promote it to the other part of the world. Ashoka को ये लगने लगा था कि knowledge is the true power और वो ये नहीं चाहते थे कि उनकी इंटेलिजेंस किसी भी एविल हाथों में पड़े। उन्हें लगने लगा था कि सारे ज्ञान को प्रिजर्व करना बहुत मुश्किल काम है, सिर्फ उनके अकेले के द्वारा। तो उन्होंने अपने देश के नौ सबसे ज्यादा ब्रिलियंट दिमाग को चुना और उन्हें ही नाम दे दिया the nine unknown man. नौ इंसानों की आइडेंटिटी को हमेशा से secret रखा गया ताकि वह सिर्फ ज्ञान पर अपना ध्यान दे सके और नई टेक्नोलॉजी और साइंस थ्योरीज डेवलप कर सके। Ashoka को लगने लगा था कि अगर कोई नॉर्मल इंसान इस knowledge को एक्सेस कर लेगा तो उससे प्रलय आ जाएगा। अपने दिए हुए गोल्स को कंप्लीट करने के लिए the nine men were given the task of writing, जिसके द्वारा वो अपनी थ्योरीज को अपडेट और रिवाइज कर पाते थे। और जब उन नौ मैन में से कोई भी इन कामों को कंटिन्यू नहीं कर पाता था तो वह रिटायर होने के बारे में सोचता था और या तो उसका काम किसी और के पास पास ऑन कर दिया जाता था। इसके पीछे मुद्दा यही था कि उस सोसाइटी में मेंबर्स हमेशा नाइन होने चाहिए। The nine unknown man की सोसाइटी लगभग 2000 सालों से जीती आ रही है। तलबूत मुंदी एक इंग्लिश राइटर है जो इससे ही इन्फ्लुएंस होकर एक बुक लिखता है जिसका नाम है the nine unknown man in 1923। बहुत ज्यादा पढ़ाई करने के बाद तलबूत मुंदी ने कंक्लूडेड अ रिसर्च जिसमें अलग-अलग प्रकार के ट्रांसक्रिप्ट भी शामिल हैं जो कि खुद Ashoka के द्वारा लिखे गए हैं। और उन नाइन ट्रांसक्रिप्ट से उन्होंने कंक्लूड किया लिस्ट ऑफ नाइन बुक जो उन नौ लोगों के द्वारा लिखी गई थी। सबसे पहला टॉपिक आता है दोस्तों फिजियोलॉजी। इस बुक में फिजियोलॉजी और कई और तरीके के ज्ञान की बातें जैसे कि किसी को कैसे मारा जाए विथ जस्ट वन टच, और इस टेक्निक को उन्होंने नाम दिया था द टच ऑफ डेथ, जिसमें नर्व्स को रिवर्स करने तक के बारे में लिखा हुआ है। और ऐसा भी माना जाता है कि इसी बुक के लीक हुए कुछ ट्रांसक्रिप्ट मार्शल आर्ट और जूडो जैसी फाइटिंग स्टाइल को जन्म देती हैं। The second topic is communication. इस किताब में कम्युनिकेशन के मेथड इंक्लूडेड थे जिसमें टेरेस्ट्रियल और एलियन दोनों प्रकार के टाइप शामिल थे। The nine unknown men were aware of alien as well as the outside world. Gravity.
इस किताब में ग्रेविटी के बारे में भी बात की गई है और तो और इसमें ग्रेविटी के क्या डायरेक्शंस होते हैं, कैसे ग्रेविटी को बेंड किया जाता है, दोनों ही बारे में बातें की गई थी। और ये भी बताया गया था कि कैसे वैदिक विमान बनाए जाते थे और या फिर कैसे एक सिंपल एयरक्राफ्ट बनाया जाता है। And the fourth topic is microbiology. Microbiology and biotechnology were the focus of the book. फिर आता है प्रोपोगेंडा। इस किताब में प्रोपोगेंडा की और वार की स्ट्रेटेजीज के बारे में भी बात की गई है। Then cosmology, the study of universe concern were incorporate in this book. Alchemy, इस किताब में प्राइमरीली एल्केमी और मेंटल ट्रांसम्यूटेशन की बातें की गई थी। Then light, इसमें लाइट की प्रॉपर्टीज के बारे में बात की गई थी, जैसे कि लाइट की स्पीड और कैसे लाइट का इस्तेमाल किया जा सकता है as a weapon. Sociology, the last subject was sociology, जिसमें गाइडलाइन लिखी हुई थी कि किसी भी सोसाइटी के प्रोग्रेस के लिए और उनके साथ साथ मेथड्स लिखे हुए थे to predict the upcoming destructions. Topics के कंपैरिजन में communication is the most advance form, जो कि अपेरेंटली ऑल्सो डील करता है extraterrestrial communication with aliens and even techniques जो defy gravity using the psychological phenomena of Laghima. ये किताबें psychological warfare that piqued Hitler's interest के बारे में भी बातें करती हैं और ये सस्पेक्ट किया जाता है that Nazis obtain classified information to manipulate Germans. खैर, कुछ थ्योरीज तो ये भी बोलती हैं कि आइजैक न्यूटन, एल्बर्ट आइंस्टाइन और तो और हमारे एपीजे अब्दुल कलाम सर भी इसी Ashoka's nine unknown man society के मेंबर थे। खैर, इस बात को भुलाते हुए कि यह कितना डिफिकल्ट है हमारे लिए मान लेना कि कोई unknown society हमारे बीच पिछले 2000 सालों से रह रही थी, जिनकी टेक्नोलॉजी और knowledge दोनों ही हमसे परे हैं। ये माना जाता है कि दे सरफेस टाइम टाइम और गार्ड और secret फॉरबिडन टू मैन।